गुड मॉर्निंग छात्रों, RAMRAJI inter college Narayanpur Pithampur Ambedkar Nagar की ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। छात्रों, आज हम नया चैप्टर पढ़ेंगे, मानव स्वास्थ्य तथा रोग। इसमें मानव मानव के बारे में आपको बताया गया कि एक सजीव संरचना है जो इस पृथ्वी पर सबसे विकसित और विका, विकसित है, बुद्धिमान प्राणियों में गिना जाता है। अब इसका स्वास्थ्य एवं रोग, स्वास्थ्य किसे कहते हैं? स्वास्थ्य यदि किसी व्यक्ति की दैनिक क्रिया सामान्य रूप से होती है तो वह स्वस्थ होता है, परंतु अगर उसकी दैनिक क्रिया कुछ असंतुलित हो जाती है तो उसे अस्वस्थ कहते हैं। अस्वस्थ को हम रोग भी कहते हैं। ठीक है, तो स्वास्थ्य और रोग में थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर हमारी दैनिक क्रियाकलाप सामान्य रूप से चलती है, हमारे शरीर की दैनिक क्रियाकलाप सामान्य रूप से चलती है तो हम स्वस्थ होते हैं। अगर यही दैनिक क्रियाकलाप सही रूप से नहीं चलती है तो हम अस्वस्थ होते हैं। इसी को डिजीज कहा जाता है या रोग कहा जाता है। अब ये रोग जो है, रोग क्यों होता है, कैसे होता है, इसी के बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम जा, जानते हैं कि ये स्वास्थ्य है, इस स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं। जैसा कि यहाँ दिया हुआ है, तीन चार कारक बताया गया है और चारों बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसा कि अनुवांशिक, सबसे पहले अनुवांशिक रोग होता है के बारे में चर्चा किया गया है। कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो अनुवांशिक होती हैं, जो हमारे गुणसूत्रों, जीनों में प्रभाव के कारण से या गड़बड़ी के कारण से, प्रभाव गड़बड़ी का मतलब होता है किसी के कारण से प्रभाव इसको कहा जाता है। गड़बड़ी का मतलब होता है जीन की संख्या में कमी होना या वृद्धि होना। ठीक है, तो ये प्रभाव और प्रभाव के कारण से या थोड़ा सा बीमारी का रूप ले लेता है। जैसे कुछ लोग विकलांग हो जाते हैं, कुछ लोग मानसिक अपंग होते हैं, कुछ की सुनने की क्षमता कम होती है, कुछ बोलने की क्षमता नहीं होती। ये सारी बीमारियाँ जो आती हैं अनुवांशिक रोग के अंतर्गत आती हैं। इसका अध्ययन हम आगे भी करेंगे। अभी हमने अभी आपको पढ़ाया नहीं या चैप्टर पाँच, तो चैप्टर पाँच जब पढ़ाएंगे तो वहाँ भी चर्चा इसके बारे में करेंगे। दूसरा यहाँ बताया गया है संक्रामक रोग, इन्फेक्शन डिजीजेज। संक्रामक रोग किसे कहते हैं? जब कोई बीमारी या कोई रोग किसी भी किसी दूसरे प्रकार के जीवाणु, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ, जोन्स, कृमियों आदि के कारण से, आदि का मतलब जल भी आता है इसमें, इनके कारण से होता है, तब हम उसे संक्रामक रोग कहते हैं। संक्रामक रोग उसे कहते हैं जब कोई बीमारी किसी के द्वारा फैलता है।
उसी को हम संक्रामक रोग कहते हैं। जैसे कोरोना इस समय फैला हुआ है तो कोरोना एक वायरस है। इस वायरस के कारण से जिसको इन्फेक्ट होता है, इसी को संक्रामक रोग कहा जाता है। और यह संक्रामक रोग की सबसे बड़ी खासियत ये है कि यह हमारे शरीर में पहुंचकर अपनी संख्या बढ़ाना शुरू कर देता है। तेज़ी से संख्या बढ़ाता है। संख्या बढ़ाने के साथ साथ यह हमारे शरीर को इफ़ेक्ट भी करता है। कोशिकाओं को, ऊतकों को नष्ट भी करने का कार्य करता है, जिसके कारण से हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार की समस्याएँ होने लगती हैं, जैसे यहाँ पीड़ा, सूजन, जलन आदि की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। इसके बाद आधुनिक जीवन शैली, ये तो भाई बहुत ही प्रभावशाली एक्टिविटीज़ है, जिसके कारण से हमें कुछ और बीमारियाँ हो रही हैं। यहाँ नाम दिया है मधुमेह, मानसिक तनाव, हृदयघात, मस्तिष्कघात, कैंसर। जिसमें आधुनिक जीवन क्या है, मनुष्य चाहता है आराम की ज़िंदगी जीना। तो आराम की ज़िंदगी जीने के लिए जैसे हम छोटी छोटी बात करें, हम पैदल नहीं चलना चाहते हैं, हम, हमें बाइक चाहिए। हम घरों में सीढ़ियों का प्रयोग नहीं करते हैं, हमें लिफ्ट चाहिए। तो ये हमारा आधुनिक जीवन है। तो ये आधुनिक जीवन जीने के कारण से व्यक्ति का जो शारीरिक शक्ति है, वो सदुपयोग नहीं हो पाती है, जिसके कारण से वह विभिन्न प्रकार के रोगों में बदल जाती है। तो इसमें जो है मधुमेह, मानसिक तनाव, हृदयघात, मस्तिष्कघात जैसी समस्याएँ होती हैं। इसके बाद आहार संतुलन, ये भी एक प्रभावशाली कारक है जो मनुष्य के शरीर के जो दैनिक क्रिया है उसको प्रभावित करती है। इसमें जो है तमाम प्रकार की समस्या आती हैं। अगर हम भोजन कम लेते हैं तब भी समस्या है, भोजन ओवर करते हैं तब भी समस्या है, यदि हम दूषित भोजन ग्रहण करते हैं तब भी समस्या है। ये तमाम प्रकार की समस्याएँ आती हैं। तो ये कुछ कारक हैं जिसके कारण से हमें बीमारियाँ होती हैं या रोग होते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा और ये दिया हुआ है स्वास्थ्य के लाभ। स्वास्थ्य के लाभ जो दिया हुआ है, स्वस्थ व्यक्ति अपनी पूर्ण क्षमता के अनुसार सभी कार्यों को संपादित करता है। हमने बताया था जब सामान्य रूप से शारीरिक गतिविधि होती है। मानसिक और शारीरिक रूप से समृद्ध होता है। स्वस्थ व्यक्ति आर्थिक रूप से सुदृढ़ होता है। स्वस्थ व्यक्ति की आयु अधिक होती है। स्वस्थ व्यक्ति की उत्पादन क्षमता अधिक होती है और स्वस्थ व्यक्ति से समाज में संपन्नता आती है। अगर हमारा शरीर स्वस्थ होता है, जिस प्रकार से हमारे शरीर में कोई बीमारी नहीं होती है, उसी प्रकार हमारे समाज में भी उसका प्रभाव देखने को मिलता है, हमारा समाज भी स्वस्थ होता है।
और अगर हम स्वस्थ रहना चाहते हैं, देखिए छात्रों, ये हमेशा बताया जाता है, व्यक्ति को संतुलित भोजन, प्रत्येक दिन व्यायाम, योग करना चाहिए और टीकाकरण, प्रतिरक्षण में भाग लेना चाहिए, रोगों के प्रभाव के बारे में जागरूक होना चाहिए, आसपास का वातावरण साफ़ सुथरा होना चाहिए, खाने पीने की वस्तु गुणवत्तापूर्ण तथा साफ़ सफ़ाई पर ध्यान रखना चाहिए। ये सारी चीज़ें हैं जो बताई गई हैं किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य के प्रभाव करने वाले कारक, उसका स्वस्थ व्यक्ति से लाभ और स्वस्थ रखने के लिए हमें, स्वस्थ रहने के लिए क्या करना चाहिए, इन सब बातों की चर्चा यहाँ पर की गई है। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेज में। Okay, thank you.